एक बहुत ही major parenting mistake जो parents करते हैं बच्चों के साथ में that is giving negative suggestions अगर वो कुछ भी suggest कर रहे हैं बच्चे को करने के लिए उसके साथ वो एक negative statement जोड़ देते हैं for example बच्चा खाना खालो नहीं तो police आ जाएगी नहीं तो कोई devil आ जाएगा बच्चा पढ़ाई कर लो या तो आप fail हो जाओगे बच्चा ये कर लो नहीं तो ऐसा हो जाएगा तो ये negative suggestions क्या हो रहा है जब भी आप negative suggestions देंगे और वो consistently आप देते जा रहे हैं तो सब बच्चे के subconscious को एक message पहुँच जाता है कि यार ये तो बहुत जादा ही डरा रहे हैं तो इतना भी नहीं डराना है बच्चे को कि बच्चे का डर खतम हो जाए तो आप देखेंगे अगर आप consistently negative suggestions देते जा रहे हैं जैसे बच्चा बड़ा होगा वो parents की बात नहीं सुनेगा क्योंकि उसको पता है कि यार ये तो हमेशा negative ही बोलते हैं अगर मुझे कुछ भी मुझसे कुछ भी करवाना है तो parents के suggestions अगर वो अच्छे भी हैं तो भी वो सुनना बंद कर देगा तो अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो suggestions, negative statements आप प्लीज इमेड़ेटली बंद कर देगा